नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अतुल श्रीवास्तव और स्वागत है आपका Nexus GS में। समीक्षा अधिकारी प्रीलिम्स 2023 के लिए नया बैच स्टार्ट हो चुका है 6 नवंबर 2023 से और इस बैच की सारी डिटेल्स के बारे में हम लोग इसी वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। चलिए शुरुआत कर देते हैं किस प्रकार से क्या क्लासेस मिलने वाली हैं। तो सोमवार से शनिवार तक क्लासेस मिलती हैं और प्रतिदिन आपकी 70 मिनट की क्लासेस होती हैं। क्लास सुबह 10 बजे आ जाती है आपके पास, उस क्लास को आप कभी भी कर सकते हैं। इस क्लास को आप असीमित बार कर सकते हैं, इसमें कोई भी वैलिडिटी नहीं होती है कि आप एक बार कर सकते हैं, दो बार कर सकते हैं, ठीक है। बैच की वैलिडिटी होती है, बैच की जो इस बैच की वैलिडिटी होगी वो 4 फरवरी 2024 होगी, जो मोस्ट प्रोबेबली आपकी समीक्षा अधिकारी की डेट है। तो इस बैच को आप 4 फरवरी 2024 तक देख सकते हैं। चलिए अब इस बैच में आपको क्या-क्या मिलने वाला है, किस प्रकार से हम पूरा सिलेबस को हम लोग कवर अप करेंगे, उस सारी चीज़ों के बारे में हम लोग देखते हैं। तो सबसे पहली जो क्लास होती है वो सब्जेक्ट की क्लास होती है, 30 मिनट की ये क्लास होती है, 30 मिनट की ये क्लास होती है। और मंडे ट्यूसडे हिस्ट्री पढ़ाया जाता है, वेडनेसडे को ज्योग्राफी, थर्सडे को आपका पॉलिटी, फ्राइडे को आपका साइंस की क्लास होती है, सैटरडे को इकोनॉमिक्स की होती है और इसी में एनवायरनमेंट यूपी स्पेशल ये भी ऐड किया जाता है। टू द पॉइंट होती है क्लास और जैसे किसी भी टॉपिक का सारांश आपको पढ़ाया जाता है कि नेक्स्ट एग्जामिनेशन में क्या पूछा जा सकता है, मतलब जो समीक्षा अधिकारी प्रीलिम्स में अब क्या पूछा जा सकता है इसके बारे में बात होगी इस क्लास में, ठीक है। आपको डेली लिखाया जाएगा, जो जो नोट्स आपको बनाया जाए वो आपको लिखना है। सेकेंड जो क्लास होती है वो Nexus GS स्पेशल की होती है। करंट रिलेटेड GS पढ़ाया जाता है, जो सामान्य अध्ययन को जोड़कर GS बनता है वो इसमें पढ़ाया जाता है। रिवीजन बहुत ज़्यादा कराया जाता है और अपडेशन, यही इस क्लास का रिमार्क है। पिछले सात सालों में सबसे ज़्यादा लोकप्रिय क्लास रही है Nexus GS स्पेशल की। डेली 20 मिनट की ये क्लास आपकी होती है। थर्ड क्लास जो होती है वो करंट अफेयर्स की होती है। करंट अफेयर्स की क्लास को करने के बाद आपको कभी भी करंट अफेयर्स याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको करंट अफेयर्स क्लास में ही याद करा दी जाती है। फोर्थ जो क्लास होती है वो हिंदी की होती है और इसमें आरओ के छः टॉपिक जितने भी हैं, छः टॉपिक, उन सारे के सारे टॉपिक को डेली पढ़ाया जाता है, प्रतिदिन पढ़ाया जाता है। तो हिंदी भी आपको कभी भी याद करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। बहुत संक्षिप्तता के साथ इसमें पढ़ाया जाता है, ऐसा नहीं कि बहुत सारा डाटा दे दिया जाएगा, बहुत लिमिटेड डाटा आपको पढ़ाया जाता है और उतना ही आपको याद कराया जाता है। तो ये रही आपकी टोटल क्लासेस। दो, इसके अलावा दो GS के पेज आपको प्रतिदिन मिलते हैं, एक करंट अफेयर्स का आपको पेज दिया जाता है। मंथली करंट ऑडियो नवंबर 2022 से लेकर आपका अक्टूबर 2023 तक का मंथली करंट ऑडियो आ चुका है, वो आपको क्लास में ही पिन मैसेज पर मिल जाएगा पेमेंट के जस्ट बाद।
वीक टेस्ट होता है प्रत्येक शनिवार को, मतलब सोमवार से शनिवार तक जितनी भी चीज़ें पढ़ाई जाती हैं उसको शनिवार को कुछ फॉर्मेट में एक टेस्ट होता है। इसके अलावा फुल टेस्ट होता है संडे को, प्रत्येक रविवार को फुल टेस्ट होता है जो पीडीएफ फॉर्मेट में होता है और ये आप पीडीएफ डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो विथ सोल्यूशन रहता है ये पीडीएफ। ऑलमोस्ट 25 टेस्ट आपका इस बैच में होने वाले हैं, 20 से 25 टेस्ट कम से कम होंगे और 15 टेस्ट कम से कम gs के होंगे और 10 कम से कम हिंदी के होंगे। जो जितना बताया जा रहा है वो कम से कम आपका है। साप्ताहिक टेस्ट के बाद उसका रिजल्ट घोषित किया जाता है यूट्यूब पर आपकी रैंक के साथ। इस क्लास की सबसे बड़ी खासियत है व्यक्तिगत मार्गदर्शन दिया जाता है, पर्सन टू पर्सन सभी लोगों को बताया जाता है उनके मार्क्स के अकॉर्डिंग कि उनकी तैयारी किस प्रकार से चल रही है या फिर उनको और क्या करने की आवश्यकता पड़ती है। जैसे आप सभी लोगों को बताया, डेली सिर्फ 70 मिनट की क्लास होती है और वही 70 मिनट आपको लिखने हैं। एक बार आप लिखते हैं फिर उसके बाद उसको याद करते हैं तो चीज़ें जो है बहुत अच्छे से तैयार हो जाती हैं। क्लास के अलावा आपको कहीं से भी कुछ भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि क्लास में ही मैक्सिमम जो डाटा है, जो बुक्स हैं, उन सभी चीज़ों का निचोड़ आपको प्रोवाइड किया जाता है। टोटल जो है ये क्लासेस 6 नवंबर 2023 से 4 फरवरी 2024 तक चलेंगी। इस बैच की जो वैलिडिटी होगी वो 4 फरवरी 2024 तक होगी और इस बैच की जो टोटल फीस है वो 2500 है। ढाई हज़ार रुपये सिर्फ इस बैच की फ़ीस है। आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए, तो सारी की सारी डिटेल्स जो है हम लोगों ने प्रोवाइड कर दी। आ, फिर से मैं इस चीज़ को रिपीट कर देता हूँ, इस क्लास को करने के बाद, इस बैच को करने के बाद आपको कहीं से भी कुछ भी और पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। क्लास में जितनी चीज़ें कराई जाती हैं वो सफिशियंट हैं, सिर्फ आपको उतना ही पढ़ना है, उतना ही तैयार करना है। हमारे यहाँ जो सबसे बेस्ट चीज़ है वो इस चीज़ पे फोकस रहता है कि आपको अपडेटेड चीज़ें प्रोवाइड की जाएँ, करंट रिलेटेड gs आपको दिया जाए, रिवीजन आपका मैक्सिमम कराया जाए। और इसका बेनिफिट ये मिलता है कि करंट रिलेटेड gs पढ़ने से आप परीक्षा के लिए पूरी तरह से तैयार हो जाते हैं। अगर आप ये सोचें कि पहले क्या आया है तो इतने में हमारा काम हो जाएगा, तो अब नहीं होता है। पहले होता रहा होगा, अब नहीं होता है। पहले यही इसी तरह से चलता था, लेकिन अब जो है, जो Nexus GS का फॉर्मेट रहा है पिछले 2015 से लगातार Nexus GS चल रही है, तो यहाँ पे करंट रिलेटेड gs पढ़ाया जाता है। जो करंट से रिलेट कर रहा है gs वो आपके एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। प्रीवियस में क्या पूछा गया है उसमें अब क्या अपडेट हो सकता है, इस चीज़ पे बेस होती है आपकी एग्जामिनेशन। ठीक है, बाकी सारी डिटेल्स इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको डाल दी जाएगी। पेमेंट किस प्रकार से करना है, किस तरह से करना है, आप हमारी क्लास से जुड़कर अपनी जो समीक्षा अधिकारी का पहला पड़ाव है, प्रीलिम्स की परीक्षा है, उसको पार कर सकते हैं। और लास्ट ईयर जो हमारी तरफ से, हमारी क्लास की तरफ से जो टॉपर रही हैं, Nexus GS की सुपरस्टार रही हैं रेहाना जी, इन्होंने पूरे उत्तर प्रदेश में रैंक टू प्राप्त की है। और इनका जो आ, बोल सकते हैं कि एक डिटेल इनका वीडियो वो हमारे आ, इसी Nexus GS के ही यूट्यूब चैनल पर पड़ा हुआ है, आप लोग उसको जाकर देख सकते हैं। एक हाउस वाइफ होकर इतनी मेहनत करने के आ, मेहनत कर कर इन्होंने रैंक टू प्राप्त किया है। चलिए फिलहाल के लिए इतना ही। Thank you so much.